नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा आज का वीडियो उन भाई बहनों के लिए है जो बारहवीं या ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं और जल्दी से जल्दी एक अच्छी नौकरी भारत में या भारत से बाहर दूसरे देशों में पाना चाहते हैं, तो आप computer operator बनकर अपना सपना पूरा कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि computer operator कौन होता है, क्या करता है, वेतन कितना पाता है और आप computer operator कैसे बन सकते हैं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें और जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको यूजफुल वीडियोज़ मिलती रहें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, किसी भी कंपनी या इंस्टीट्यूट के ऑफिस में कंप्यूटर से संबंधित सभी कार्य, जैसे कंप्यूटर में लेटर टाइपिंग करना, प्रिंट आउट निकालना, डेटा एंट्री करना, इंटरनेट ब्राउजिंग करना, बिल निकालना, ईमेल भेजना और देखना इत्यादि करने वाले व्यक्ति को computer operator कहा जाता है। कंप्यूटर युग में computer operator की ज़रूरत छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी सभी कंपनीज और इंस्टीट्यूट्स में होती है। computer operator की जॉब प्राइवेट और सरकारी दोनों क्षेत्रों में उपलब्ध है। निर्धारित योग्यता रखने वाले व्यक्ति को प्राइवेट सेक्टर में यह जॉब केवल इंटरव्यू के आधार पर मिल जाती है, परंतु गवर्नमेंट सेक्टर में यह जॉब लिखित परीक्षा और टाइपिंग टेस्ट के आधार पर दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, computer operator बनने के लिए निर्धारित योग्यता जान लेते हैं। तो अगर आप प्राइवेट सेक्टर में नौकरी पाना चाहते हैं और आपने ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन पास कर रखी है, ग्रेजुएशन आपने किसी भी सब्जेक्ट से कर रखी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके साथ आपको छः महीने का या एक साल का computer diploma पास करना होगा, उसके बाद ही आप computer operator की जॉब पा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप sarkari naukari पाना चाहते हैं computer operator की, तो उसके लिए आपको एक साल का computer diploma चाहिए होगा ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन के बाद, और जो आपका एक साल का computer diploma होगा भारत सरकार से मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। तो दोस्तों, सिक्स मंथ या वन ईयर diploma course बिना सरकारी मान्यता के चल रहे जगह-जगह खुले संस्थानों से नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनसे आपको प्राइवेट नौकरी तो मिल जाएगी, परंतु प्राइवेट नौकरी में भी अच्छा वेतन नहीं मिलेगा और आपको computer operator की sarkari naukari भी नहीं मिलेगी। इसलिए दोस्तों, कम से कम एक साल का computer diploma course भारत सरकार से मान्यता प्राप्त संस्थान या सरकारी आईटीआई संस्थान से एक वर्षीय Copa course या भारत सरकार के संस्थान N I E L I T अर्थात National Institute of Electronics and Information Technology से मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट से ओ लेवल का कोर्स करना चाहिए। यह इंस्टीट्यूट भारत के सभी छोटे बड़े शहरों में आसानी से उपलब्ध हैं। यदि आप ग्रेजुएट हैं तो मात्र पाँच सौ रुपये में ओ लेवल कोर्स कर घर बैठे कर सकते हैं। अपने अच्छे भविष्य के लिए computer diploma के साथ साथ कंप्यूटर में हिंदी और इंग्लिश में टाइपिंग करना अवश्य सीखें। टाइपिंग स्पीड को बढ़ाने के लिए प्रयास करते रहें, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। तो दोस्तों, computer operator की जो प्राइवेट कंपनी में सैलरी है वो 10 से पंद्रह हज़ार प्रति माह मिलती है और sarkari naukari में 18 से तीस हज़ार रुपये प्रति माह की सैलरी मिल जाती है। समय की डिमांड के अनुसार सभी कंपनी और संस्थान ऐसे कर्मचारी की भर्ती करना चाहते हैं जो एक साथ दो से तीन कार्यों को संभाल सके। इसलिए यदि जॉब पाना है तो अपने आप को मल्टीपर्पज बनाएं और आपको जॉब मिलने में आसानी होगी। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारा आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं।